आप हैं shiksha sudhar के साथ, मैं हूं नीरज। आज हम खड़े हैं वरिष्ठ अधिवक्ता सुरेंद्र कुमार सिंह के आवास के सामने और ऐसे में आज एक बड़ा नोटिफिकेशन जारी हुआ है शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली को लेकर। जैसा कि आपको पता है कि अधिवक्ता के द्वारा ही ये पीआईएल पटना हाईकोर्ट में आगे बढ़ाया गया और डायरेक्शन नहीं, एक पूरा ऑर्डर आया था कि जल्द से जल्द शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली हो। ऐसे में आज इस वीडियो में हम आपको नोटिफिकेशन से रूबरू कराएंगे। जो नोटिफिकेशन आया है कि 30/3/2022 से 9/5/2022 के बीच में अभ्यर्थियों से आवेदन लिया जाएगा और इस पर हम खुलकर चर्चा करेंगे, आपको नोटिफिकेशन से रूबरू कराएंगे और अधिवक्ता के इस संबंध में क्या विचार हैं, इस नोटिफिकेशन को लाने में इनके अथक प्रयास का ही देन है कि एक पॉजिटिव ऑर्डर आया और ऑर्डर के बाद यह नोटिफिकेशन जारी होता है। ऐसे में बने रहे वीडियो में, आपको नोटिफिकेशन से रूबरू कराएंगे और विभिन्न पहलुओं से भी रूबरू कराएंगे।
सातवें चरण शिक्षक बहाली के इंतजार में बैठे अभ्यर्थियों के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहा है। जैसा कि आपको पता है कि आज नोटिफिकेशन जारी हुआ शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली का। हाईकोर्ट पटना के बड़े निर्देश के बाद नोटिफिकेशन जारी हुआ है। आपको पता है कि वरिष्ठ अधिवक्ता सुरेंद्र कुमार सिंह द्वारा बड़े मुद्दे पर बड़ी बहस करके एक बड़ा जजमेंट लाया गया था और जल्द से जल्द शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों के संबंध में शेड्यूल निकालने की बात थी आदेश में। और ऐसे में शिक्षा विभाग ने 30 मार्च 2022 से 9 मई 2022 के बीच में आम अभ्यर्थियों से आवेदन लेने का फैसला किया है। बड़े शेड्यूल से आपको रूबरू करा रहे हैं। आपके स्क्रीन पर बड़ा शेड्यूल है, हालांकि आप शेड्यूल देख चुके होंगे, पर आज हम इस शेड्यूल के साथ ही स्टेट नोटिफिकेशन पीआईएल पर भी चर्चा करेंगे। पहले शेड्यूल की चर्चा कर लेते हैं। आप शेड्यूल देख सकते हैं, साफ लफ्जों में लिखा गया कि भारत निर्वाचन आयोग से पूर्व सहमति के आधार पर राजकीय मध्य विद्यालय में शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक की नियुक्ति हेतु निम्नलिखित समय सारणी कैलेंडर निर्धारित की जा रही है। आज से यानी 30/3/2022, आप तारीख देख सकते हैं, आज से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो जिला में जिला शिक्षा पदाधिकारी या जिला कार्यक्रम पदाधिकारी है उनको इस संबंध में प्रशिक्षण की बात लिखी है। नियोजन से जुड़े सदस्यों एवं कर्मियों का जिला स्तरीय प्रशिक्षण 1/4/2022 को जिला पदाधिकारी के द्वारा रोस्टर आरक्षण बिंदुओं का अनुमोदन 6/4/2022 तक जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा विद्यालयवार पदों को आवंटित करते हुए नियोजन इकाई को कोटिवार रिक्त पदों का एनआईसी के पोर्टल पर संसूचन करना है, जिसकी तारीख है आठ चार दो हज़ार बाईस। नियोजन इकाई द्वारा रिक्त पदों का एनआईसी के पोर्टल पर प्रकाशन ग्यारह चार दो हज़ार बाईस। योग्य अभ्यर्थियों द्वारा संलग्न विहित प्रपत्र में आवेदन पत्र प्राप्ति की स्थिति ग्यारह चार दो हज़ार बाईस से छब्बीस चार दो हज़ार बाईस तक। नियोजन इकाई के सदस्य सचिव द्वारा औपबंधिक मेधा सूची का प्रकाशन उनतीस चार दो हज़ार बाईस। मेधा सूची पर आपत्ति यदि हो तो प्राप्त करने हेतु उसे जिला के एनआईसी के पोर्टल पर प्रकाशन उनतीस चार दो हज़ार बाईस। आपत्ति प्राप्त करने की अवधि उनतीस चार दो हज़ार बाईस से पाँच पाँच दो हज़ार बाईस तक। मेधा सूची पर अंतरिम रूप से अनुमोदन प्राप्त करना है नौ पाँच दो हज़ार बाईस। आप समझ सकते हैं कि आपके स्क्रीन पर जो बड़ा शेड्यूल जारी किया गया है, शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली का ये शेड्यूल है। विभिन्न पेजों को आप देख सकते हैं और आवेदन की प्रक्रिया में किस तरह आप आवेदन करेंगे, आवेदन प्रपत्र भी आपके स्क्रीन पर है। ऐसे में आप देख सकते हैं कि शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की ये बड़ी जीत है। ऐसे में shiksha sudhar जो बार बार आप आम स्टेट नोटिफिकेशन पीआईएल से जुड़े अभ्यर्थियों को कह रहा है कि हमें डायरेक्शन नहीं, आदेश चाहिए कि जल्द से जल्द नोटिफिकेशन का पालन हो। पर आप समझे कि कुछ छबड़ी लोग, गौतम यादव, आलोक यादव और गेंडा स्वामी आलोक श्रीवास्तव, इन लोगों ने नोटिफिकेशन पीआईएल में हमें कार्य करने को इतनी बाधा उत्पन्न की है, ये जग जाहिर है। जब हम कह रहे थे कि सब्र रखा जाए तो इन लोगों ने मेरे पीआईएल में मेरे इजाज़त के बगैर मेरे अधिवक्ता से बातचीत की। अधिवक्ता को पैसे की लालच दी कि हम तीस हज़ार रुपये और देंगे। इसी बीच केस 25 मार्च 2022 को 6 नंबर पर लिस्टेड हो गया। अधिवक्ता ने यह सोचा कि अगर हम सुनवाई करवा देते हैं तो इस सुनवाई के बाद हमें जो तीस हज़ार रुपये ये देने की बात करते ये नहीं देंगे। इस कारण अधिवक्ता ने डेट लिया। आप ये समझिए कि पैसे की लालच देने की क्या ज़रूरत थी। हमने अधिवक्ता को जो आपके द्वारा पंद्रह हज़ार रुपये दिए गए, इसके अलावा अन्य जो हमारे पास रुपए थे सभी दे करके हमने हाथ जोड़ लिया था कि सर इस केस की सुनवाई किसी तरह पूरी करवाई जाए। अधिवक्ता भी तैयार थे, पर इन लोगों ने बीच में आकर, आप समझिए कि पीआईएल मैं लड़ रहा हूँ, मैंने स्टैंड कराया और मुझे पता है कि पीआईएल में क्या हो सकता है। आज भी हम पहुँचे थे पटना वाले सुरेंद्र सर के यहाँ और हम इनको ही दूसरे वकील के तौर पर पटना हाईकोर्ट में आगे रखना चाहते हैं। पर आप समझिए कि फंडिंग जहां होना चाहिए था, आर्थिक योगदान जहां होना चाहिए था वहां नहीं हुआ, गलत जगह पैसा दिया गया। आज मेरे पास कुछ पैसा होता तो पटना वाले सुरेंद्र सर को आज हम कुछ पैसा देना चाह रहे थे। मैं हाथ जोड़ रहा हूं इनका भी कि सर किसी तरह सुनवाई में उपस्थित हो, हमें डायरेक्शन नहीं चाहिए। डायरेक्शन के बाद छः महीने साल भर घूमते रहिए और फिर से आइए हाई कोर्ट में ही। आप शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य निदेशक अभ्यर्थियों की बहाली में ईबीसी और ओबीसी पुरुष अभ्यर्थियों को देख लीजिए, महिला अभ्यर्थियों के पीआईएल में क्या हुआ, डायरेक्शन आया। इसके अलावा ईडब्ल्यूएस में क्या आया, डायरेक्शन आया कि चार महीना, पाँच महीना, चार सप्ताह। हमें डायरेक्शन नहीं चाहिए, ऑर्डर चाहिए। पीआईएल मैं लड़ रहा हूँ और मुझे पता है कि पीआईएल में क्या हो सकता है। पर आप आम अभ्यर्थियों के बीच में ये जो भ्रम फैलाते हैं, ये गौतम यादव, आलोक यादव ऐसे लोग।
मैं आप आम अभ्यर्थियों से पूछना चाहता हूं, अगर आज PIL स्टैंड नहीं होता तो ये लोग कहाँ थे? आज PIL किसने स्टैंड किया? shiksha sudhar द्वारा PIL स्टैंड करवाया गया, आगे बढ़ाया भी जा रहा है, पर हमें अब कार्य करने में बाधा उत्पन्न की जा रही है। लगातार ग्रुपों में हम देख रहे हैं कि इनके जो दलाल कलाल लोग हैं वो तरह तरह के गंदे ऑडियो डालते हैं। इसके अलावा हम यूट्यूब पर भी देख रहे हैं कि कुछ छबरी यूट्यूब चैनल वाले हैं जो बात को समझते नहीं पर गलत सलत वीडियो बनाते हैं। आज भी हम आपके लिए खड़े हैं कि किसी तरह दोनों अधिवक्ता आपके केस में उपस्थित हो और डायरेक्शन नहीं पॉजिटिव ऑर्डर आए, और इसके लिए shiksha sudhar कार्य कर रहा है। आशा इस वीडियो को देखने के बाद आप सही गलत को समझ चुके होंगे, इन छबड़ी लोगों को समझ चुके होंगे। पर अभी भी मैं नीरज आप आम स्टेट नोटिफिकेशन PIL से जुड़े अभ्यर्थियों से कहूँगा कि दोनों अधिवक्ताओं को हमें रखना है। और पटना वाले सुरेंद्र सर की फीस कुछ ज़्यादा है, लगभग इकतालीस हज़ार रुपये हमें देने हैं और इकतालीस हज़ार में से मैं दस हज़ार रुपये अपना दे रहा हूँ, पर आप समझिए कि अभी भी इकतीस हज़ार रुपये और देने हैं। इसीलिए मैंने पिछले दिनों चालीस हज़ार रुपये आप आम अभ्यर्थियों के बीच में ये मुद्दा रखा था कि चालीस हज़ार रुपये मुझे चाहिए, पर उसको गलत तरीके से रिप्रेजेंट किया गया। कुछ लोग कहेंगे कि आज आप ये बात क्यों बोल रहे हैं। आप ये समझिए कि ये बात लाइव आकर बोलने से यही वीडियो अगर बक्सर वाले सुरेंद्र सर के पास पहुंच जाए तो वो कहेंगे कि मेरे रहते हुए दूसरे वकील से ये लोग बात कर रहे हैं, उसको भी रखना चाह रहे हैं, केस प्रभावित हो सकता था। इसलिए मैं आज तक ये बात नहीं बोल रहा था। पर अब क्योंकि तीस हज़ार रुपये बक्सर वाले सुरेंद्र सर को गलत तरीके से इन छबड़ी लोगों ने, गौतम यादव, आलोक यादव जैसे लोगों ने, गेंडा स्वामी जैसे लोगों ने वहाँ उपलब्ध करा दिए हैं, तो आगे अब ये केस बर्बाद नहीं हो, इसके लिए मैं पटना वाले सुरेंद्र सर का नाम खुलेआम ले रहा हूँ, क्योंकि शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक के केस में बड़ा जजमेंट इन्होंने दिलवाया और उस आधार पर शेड्यूल जारी हुआ है। आप आम अभ्यर्थियों से कहूँगा कि दस हज़ार रुपये मैं अपना दे रहा हूँ, इसके अलावा लगभग तीस हज़ार रुपये आप आम अभ्यर्थियों से मुझे अभी भी चाहिए। एक अप्रैल को सुनवाई से पहले अगर आप आगे बढ़ते हैं तो दोनों अधिवक्ता आपके PIL में उपस्थित होंगे और बड़ा जजमेंट आएगा, जिससे आप आम अभ्यर्थियों की बहाली सुनिश्चित होगी। आगे फैसला आपको करना है। अकाउंट डिटेल मैं इस वीडियो में आप आम अभ्यर्थियों के लिए डाल रहा हूँ। हालांकि मैं जानता हूँ कि इसके बाद कुछ गलत लोग तरह तरह के कमेंट करेंगे, पर एक बार अपने जहन में ज़रूर सोचिएगा। अगर आप नोटिफिकेशन PIL जीतना चाहते हैं, दोनों अधिवक्ताओं का रहना बहुत ही ज़रूरी है। हमें डायरेक्शन नहीं, ऑर्डर चाहिए। और ये बात आज बोलना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर एक अप्रैल के बाद मैं बोलता तो आप ये ज़रूर पूछते हैं कि आपने पहले इस मुद्दे पर क्यों नहीं बात की। मैं अभी तक इसलिए भी इस बात को नहीं बोलना चाह रहा था क्योंकि आपके बक्सर वाले सुरेंद्र सर दो वकील नहीं चाहते हैं, पर जब हमने देख लिया कि उनके केस में सिर्फ डायरेक्शन आता है तो हमें डायरेक्शन नहीं ऑर्डर चाहिए। और पटना वाले सुरेंद्र सर से भी हमने बातचीत की, दो अधिवक्ता इस केस में उपलब्ध हो सकते हैं। दस हज़ार रुपये हम अपना दे रहे हैं। अब आगे आप आम अभ्यर्थियों को तय करना है कि अगर आप फंड करते हैं तो दोनों अधिवक्ता उपलब्ध होंगे और आगे आप मजबूती से केस को आगे बढ़ा सकते हैं। जब गलत जगह आप तीस हज़ार दे सकते हैं तो अब तो सही जगह पैसा देना और शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों का जजमेंट और शेड्यूल आप देख चुके हैं।
आगे बढ़े, shiksha sudhar पूरा प्रयास कर रहा है कि दो अधिवक्ता रहें, पर अगर आप आम अभ्यर्थी भी सहयोग करेंगे तो ये कार्य आसान होगा। आगे प्रधान शिक्षक प्रधान अध्यापक बहाली से जुड़े अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना। आम प्रधान शिक्षक प्रधान अध्यापक बहाली के अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना। आपके स्क्रीन पर चक्षु पब्लिकेशन की नई पेशकश प्रधान शिक्षक प्रधान अध्यापक बहाली के लिए दो बड़ी पुस्तकें। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा जल्द ही प्रधान शिक्षक प्रधान अध्यापक बहाली की परीक्षा आयोजित की जाएगी। ऐसे में चक्षु पब्लिकेशन आपके लिए दो बड़ी पुस्तकें लाया है। आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। प्रधान शिक्षक प्रधान अध्यापक बहाली की तैयारी से जुड़े अभ्यर्थी ऑनलाइन माध्यम से भी ये पुस्तकें खरीद सकते हैं। DRISCRIPTION में लिंक है। ऐसे में प्रधान शिक्षक प्रधान अध्यापक बहाली के लिए चक्षु पब्लिकेशन द्वारा ये दो बड़ी पुस्तकें, विश्वसनीय पुस्तक, एकमात्र विश्वसनीय पुस्तक, परीक्षा के एक्सपर्ट टीम की देखरेख में इन पुस्तकों का निर्माण किया गया है ताकि आप परीक्षा की तैयारी में जोर शोर से लगें और सुगमता से अपनी तैयारी को नया आयाम दे पाएं। चक्षु पब्लिकेशन आपके फीडबैक को भी चाहता है। ऐसे में चक्षु पब्लिकेशन द्वारा एक व्हाट्सएप नंबर भी उपलब्ध कराया गया है। आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, हेल्प डेस्क का नंबर है। इस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर कर स्पेशल डिस्काउंट कूपन भी पा सकते हैं पुस्तक की खरीद पर। चक्षु पब्लिकेशन द्वारा बीएड एंट्रेंस परीक्षा से लेकर CTET बीटेट की तैयारी के लिए भी कई तरह की पुस्तकें विश्वसनीय पुस्तक बाजार में हैं। ऐसे में आपके स्क्रीन पर दो बड़ी पुस्तक। अगर आप प्रधान शिक्षक प्रधान अध्यापक बहाली के लिए चिंतित हैं तो आप चिंतित ना हो, अपने स्क्रीन पर जो दो बड़ी पुस्तकें देख रहे हैं उसको ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम से आप खरीद कर अपनी तैयारी को नया आयाम दें। चक्षु पब्लिकेशन का नारा है शिक्षा और शिक्षक राष्ट्र को महान बनाते हैं। ऐसे में आओ मिलकर शिक्षा का अलख जलाएं जिससे भारत विश्व में सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र कहलाए। ऐसे वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, आप लाइक करना भूल जाते हैं। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो, इसी नारे के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।